Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ जो पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ उसको आप ऑल प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ के लिए, गर्ल्स के लिए, बेबीज़ के लिए और जेंट्स के लिए। इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप पे भी डाल सकते हैं, मफलर, शॉल आदि पे भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही सुंदर आएगा ये पैटर्न। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फाइव के मल्टीपल में फंदे डालने, यानी कि पाँच के जोड़े के हिसाब से हम फंदे डालेंगे और एक एक फंदे हम साइड से एक्स्ट्रा डालेंगे। दस नंबर की सिलाई पे हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा हमने उतार लेना है और देखिए पूरी रो हमारी फर्स्ट वाली ये सीधी आएगी फ्रंट साइड से। ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट रो सीधा बुनते हुए कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो को भी हमने बैक साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना। ये पहला फंदा उतारा। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हम उल्टे ही बुनेंगे बैक साइड से। इस तरह हम बैक साइड से अपने सेकंड रो को भी उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए दो फंदे सीधे बुन लेंगे। ये दो फंदे हमारे सीधे आ गए। अब देखिए नेक्स्ट तीन फंदे हमने एक साथ बुनने। ये देखिए ये तीन फंदे हम एक साथ बुनेंगे, ये तीन का एक कर लेंगे। ये तीन का एक कर दिया। अब देखिए तीनों फंदे हमने एक साथ ये स्लिप कर दिए। अब देखिए जिस तीन फंदे से हमने एक किया, इस एक फंदे से हम फिर तीन फंदे बना लेंगे। तो देखिए ये एक हो गया, फिर धागा अपनी साइड, इससे दूसरा फंदा बन जाएगा। और देखिए ऐसे बुन के ये तीसरा फंदा। तो देखिए एक फंदे से हमने ये तीन फंदे बना दिए। फिर देखिए नेक्स्ट दो फंदे सीधे बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदे एक साथ बुनेंगे। ये देखिए ये तीन फंदे हमने एक साथ बुनने हैं, तीन का एक कर लेना है। ये तीन का एक किया।
ये तीन का एक कर दिया, फिर इस एक फंदे को बुनेंगे और इससे तीन फंदे बना लेंगे। तो एक हो गया, फिर धागा अपनी साइड, इससे दूसरा, और देखिए बुन के ये तीसरा फंदा हो गया। फिर देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदों पे पैटर्न बनाएंगे, तीन फंदे एक साथ बुन लेंगे। ये तीन का एक कर दिया, फिर देखिए एक फंदे से फिर तीन फंदे बना लेंगे, एक धागा अपनी साइड दो और फिर बुन के तीन। तो एक फंदे से हमने तीन फंदे बना दिए। फिर नेक्स्ट दो फंदे सीधे बुनेंगे। यही प्रोसेस रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से थर्ड रो कंप्लीट कर लेंगे। ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए ये पहला फंदा उतार लेना है और देखिए फोर्थ रो हमारी बैक साइड से उल्टा बुनते हुए हमने कंप्लीट कर लेनी है। ये ऐसे जो पैटर्न वाले फंदे हैं वो भी बैक साइड से उल्टे ही आएंगे। इस तरह हमने बैक साइड से अपनी फोर्थ रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। अब हमने अपने पैटर्न को रिपीट करते जाना है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.